हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे अगर आप किसी नंबर के digits को शिफ्ट करते हो तो वो नंबर पूरा चेंज हो जाता है, दैट इज शिफ्टिंग digits. मान लो आपको बोला गया है कि exchange the digit at 100 place with the digit at ones place, तो क्या होगा? जैसे एक नंबर है 325, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोला है, exchange the digit at 100 place, उस पे कौन है 3, with the digit at ones place कौन है 5, तो 3 की जगह पे 5 आ जाएगा और 5 की जगह पे 3, तो कौन सा नंबर बन जाएगा बच्चों? इजी है, देखो 3 की जगह पे 5 आएगा, 2 तो वैसा का वैसा, और 5 की जगह पे 3, तो ये नंबर क्या हो गया 523। इस तरह से आपको, अ, पहले क्वेश्चन समझना होता है, फिर आपको उसके बारे में स्टेप लिखने होते हैं, ठीक है। फिर अगर मान लो आपको बोला गया कि exchange the digit at 100 place with the digit at tens place, जैसे कि ये नंबर है 785, तो आपको ये बोला है exchange the digit at 100 place, जो कि ये 7 है, with the digit at tens place जो कि 8 है, तो 7 की जगह पे 8 आ जाएगा और 8 की जगह पे 7। एक्सचेंज, इसके बदले वो, उसके बदले ये, ठीक है, उसकी जगह पे उल्टा, राइट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 875, ये बन गया नया नंबर, ठीक है। तो इस तरह से आपको बच्चों क्वेश्चंस हो सकते हैं कि दिए और आप उसके ऊपर से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बच्चों अब नया टॉपिक पढ़ते हैं 1.2.3 इंट्रोड्यूसिंग 10,000। तो 10,000 आपको पहली बार दिखाएंगे। देखो ये सब की शुरुआत कैसे होती है। आपको पता है बच्चों कि सिंगल डिजिट में अगर एक ही डिजिट आप लिखते हो तो उसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा होता है, 9 होता है, राइट। तो 9 जो है वो ग्रेटेस्ट सिंगल डिजिट नंबर है। इसके अंदर अगर आप 1 ऐड करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, 10। ये जो 10 है वो smallest one, uh, smallest 2 digit number है, ठीक है। वैसे ही अगर आप ग्रेटेस्ट 2 डिजिट नंबर में जो कि 99 है उसके अंदर अगर आप 1 ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा, 100। 100 क्या है, स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर है, और 99 क्या है, ग्रेटेस्ट 2 डिजिट नंबर। इसके बाद अगर आप ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर 999, क्या मैंने कहा ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर 999 में अगर आप प्लस 1 करोगे तो क्या होगा, 1000 होगा, राइट।
और ये जो वन थाउजेंड है बच्चों, ये जो वन थाउजेंड है वो स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर है। स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर आपको समझ में आया, जैसे कि स्मॉलेस्ट जो नंबर होगा फोर डिजिट में वो ये होगा, इसके बाद जितने भी नंबर होंगे फोर डिजिट के वो इससे बड़े होंगे, ठीक है। और वैसे ही ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर क्या है, nine thousand nine hundred ninety nine, this is greatest four digit number. इसमें आपने अगर प्लस वन किया तो आपको मिलेगा टेन थाउजेंड, राइट। देखो चार नाइन है, कितने नाइन है, चार नाइन है, तो चार जीरो प्लस वन किया तो चार जीरो और ये वन, ठीक है। तो यहां पे हो गया टेन थाउजेंड। इस तरह से हमें टेन थाउजेंड मिलता है। अब बच्चों आपकी बुक में जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है one point two point four revisiting place value. But इसको समझने से पहले आपको पता चलना चाहिए कि भाई place value का मतलब क्या होता है। दो चीजें आपको समझनी है, place value और Face value, ठीक है। देखो एक होती है place value और एक होती है Face value. Face value देखो दोनों में बहुत ही इजी फर्क है बच्चों, ध्यान देना। जैसे यहां पे लिखा है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और आपको पूछा है कि सेवन की place value क्या है। यहां पे जो सेवन है उसकी place value क्या है, तो आपको बहुत ही सिंपली मैं बता रहा हूं। देखो यहां से देखना, वंस, टेंस और हंड्रेड। सेवन कौन से प्लेस पे है, हंड्रेड प्लेस पे है ना सेवन, तो जो सेवन की place value होगी वो होगी सेवन हंड्रेड, ठीक है। सेवन हंड्रेड प्लेस पे है तो सेवन की place value क्या होगी, सेवन हंड्रेड। वैसे ही सेवन की Face value क्या होगी, Face value में आपको कोई चेंज नहीं करना, जो नंबर आपको दिया है वही नंबर उसकी प्लेस, उसकी Face value होती है, ठीक है, क्लियर। अब कुछ क्वेश्चन और देता हूं, ठीक है बच्चों। मान लो कि eight hundred twenty, eight, eight thousand two hundred thirty six, यहां पे ये जो टू है उसकी place value क्या है, टू की place value that is, देखो हंड्रेड प्लेस पे है, वंस, टेंस और हंड्रेड, तो यहां पे टू हंड्रेड, ठीक है। फिर टू की यहां पे ये जो टू है उसकी Face value क्या है, टू है, राइट। तो जो Face value होती है वो क्या होती है असली में, वो नंबर खुद होता है बस, ठीक है। तो I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि place value क्या होती है और Face value क्या होती है। तो बच्चों अब आपको कुछ नंबर्स देते हैं, ठीक है। जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है fifty two thousand three hundred forty six, ठीक है। आपको बोला है कि इसको एक्सपांड करना है, ठीक है। एक्सपांशन अगर इसका बोला है आपको तो वो आप एक्सपांशन कैसे करेंगे बच्चों, देखो यहां पे आप पहले place value देखिए, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, तो फाइव जो है वो टेन थाउजेंड की place value पे है, तो यहाँ पे प्लेस पे है, तो यहाँ पे टेन थाउजेंड आप लिख देंगे।
ठीक है, फिर टू कौन से प्लेस पे है? टू है थाउजेंड के प्लेस पे, राइट? टू जो है वो थाउजेंड के प्लेस पे है, तो टू इंटू वन थाउजेंड। फिर थ्री जो है वो हंड्रेड के प्लेस पे है, सो थ्री इंटू हंड्रेड। फिर फोर जो है वो टेन के प्लेस पे है, तो फोर इंटू टेन। फिर सिक्स जो है वो वन के प्लेस पे है, तो सिक्स इंटू वन। आप सिक्स इंटू वन लिखो या ना लिखो तो भी चलेगा, वन ये नहीं लिखोगे ना तो भी चलेगा बच्चों। तो ये आपने कर दिया एक्सपांड, ठीक है, एक्सपांड आपने कर दिया। फिर आपको इसमें बताना हो कि हाँ भाई फाइव कौन से प्लेस पे है, तो आप बताओगे फाइव कौन से प्लेस पे है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. तो फाइव कौन से प्लेस पे है, टेन थाउजेंड। टू कौन से प्लेस पे है, वन थाउजेंड। फिर थ्री कौन से प्लेस पे है, हंड्रेड। फोर कौन से प्लेस पे है, टेंस। और सिक्स कौन से प्लेस पे है, वंस। यहाँ पे मैंने वन थाउजेंड बोला था, ऐसा नहीं होगा, थाउजेंड प्लेस पे होगा, ठीक है, नॉट वन थाउजेंड। अब आपको अगर फाइव की place value लिखनी है, क्या लिखना है आपको, फाइव की place value. तो आप क्या लिखेंगे, आप लिखिए फाइव, और फाइव के पीछे देखो कितने नंबर है, काउंट कर लो, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे चार जीरो ऐड कर दो, हो गया। ये है, ये है फाइव की place value, ठीक है। वैसे ही टू की place value आप लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पे, है ना। टू की place value क्या होगी, टू लिखो और उसके पीछे देखो कितने नंबर है, तीन नंबर है ना उसके पीछे, वन टू थ्री, तो यहाँ पे तीन जीरो। बस ऐसा ही करते जाना है बच्चों। तो फिर यहाँ पे थ्री है तो उसके पीछे दो नंबर हैं, तो यहाँ पे दो जीरो, फिर फोर, एक जीरो और सिक्स, ठीक है, इस तरह से। तो ये हो गया एक्सपांशन, और आप इस तरह से हर एक की place value फाइंड आउट कर सकते हैं। अब बच्चों आपको नंबर नेम तो लिखना आता होगा, बट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखो यहाँ पे आप इसका नंबर नेम कैसे लिखोगे, ये है fifty two thousand three hundred forty six. सो आप यहाँ पे लिखेंगे fifty two thousand, fifty two thousand three hundred forty six, so three hundred forty six, ठीक है। ये हो गया उसका नंबर नेम। तो आपको नंबर नेम भी याद करने बच्चों अच्छे से, आपको स्पेलिंग होनी चाहिए पता, आपको कैसे लिखना है वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। अब बच्चों एक और एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे sixty two thousand seven hundred thirty six, ठीक है। मान लो आपको ये नंबर दिया हुआ है और आपको बोला है कि भाई इसका एक्सपांशन करो, तो आप एक्सपांशन कर दोगे। कैसे एक्सपांशन करोगे, यहाँ पे आप है देखो सिक्स, तो सिक्स कौन से प्लेस पे है, सिक्स यहाँ पे टेन थाउजेंड के प्लेस पे है, तो यहाँ पे into ten thousand, ten thousand में कितना होता है, चार जीरोस होते हैं ना। फिर टू, टू है थाउजेंड प्लेस पे, फिर सेवन, सेवन है हंड्रेड प्लेस पे, फिर थ्री टेंस प्लेस पे, और यहाँ पे मुझे इंटू हंड्रेड लिखना चाहिए था, और यहाँ पे इंटू टेन और प्लस सिक्स इंटू वन, ठीक है। तो ये हो गया। अब आपको पूछा है कि अगर सिक्स कौन से प्लेस पे है, तो सिक्स की place value क्या है? सिक्स की place value है सिक्सटी थाउजेंड। सिक्स लिख दो और पीछे कितने हैं नंबर? वन टू थ्री फोर, तो चार जीरो आने चाहिए, ठीक है। वैसे यहाँ पे टू जो है वो कौन से प्लेस पे है? टू यहाँ पे थाउजेंड प्लेस पे है, तो टू थाउजेंड, राइट। तो यहाँ पे टू थाउजेंड लिख दो, हो गया, ठीक है। फिर सेवन कौन से प्लेस पे है? सेवन है हंड्रेड के प्लेस पे, तो यहाँ पे सेवन हंड्रेड। फिर थ्री कौन से प्लेस पे है? टेंस प्लेस पे, तो थर्टी। ये place value में बता रहा हूं बच्चों, थ्री की place value थर्टी। सिक्स कौन से प्लेस पे है? वंस प्लेस पे, तो सिक्स इंटू वन सिक्स। तो इस तरह से एक्सपांशन हमने देखा, place value देखी और Face value देखी। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। थैंक यू सो मच बच्चों, गॉड ब्लेस यू, बाय बाय।